नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी प्यारे मित्रों का PRABODH CLASSES के YouTube CHANNEL में। साथियों, आज हम एक बहुत ही शानदार कहानी है पूस की रात, जिसके लेखक है आपके MunshiPremchand। इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। साथियों, हम सबसे पहले कहानी पढ़ने से पहले हम थोड़ी जो आपके लेखक है MunshiPremchand, इनके बारे में चर्चा करेंगे। इनका जो जीवन परिचय है उससे संबंधित हम सबसे पहले बात करते हैं। तो आपके लेखक है MunshiPremchand, इनका जन्म कब हुआ था? तो जन्म हुआ था इनका 31 जुलाई 1880 ईस्वी में, ठीक है। जन्म स्थान के बारे में हम बात करते हैं कि इनका जन्म हुआ कहाँ था, तो लम्मी गांव उत्तर प्रदेश में, ठीक है। निधन कब हुआ था इनका? निधन हुआ था 8 अक्टूबर 1993 ईस्वी। जो आपके लेखक है MunshiPremchand, इनका मूल नाम क्या है? तो इनका मूल नाम है धनपत राय श्रीवास्तव, ये इनका मूल नाम था। इसके बाद अगर मैं बात करती हूँ उर्दू साहित्यिक नाम क्या था इनका, तो इनका उर्दू में नाम था नवाब राय। किसका? प्रेमचंद जी का। प्रसिद्ध नाम इनका जो किस नाम से ये प्रसिद्ध थे, तो प्रेमचंद के नाम से ये प्रसिद्ध थे। इनके पिता कौन थे प्रेमचंद के? तो वो थे अजायब राय, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करते हैं साथियों, कहानी की शुरुआत करते हैं। इससे पहले हम थोड़ी जो MunshiPremchand है, आपको इनकी जो कहानियां हैं और इनके बाकी की और अन्य कहानियां हैं उनके बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन पहले मैं कहानी के जो पात्र हैं इसके बारे में आपको बताना चाहती हूँ। इस कहानी में होता क्या है, एक पात्र होता है इसमें सहना, ये कहानी का पात्र होता है। इनका मूल पात्र है कहानी का वो है हल्कू, जो कि नायक होता है। एक पात्र होता है इसके अंदर मुन्नी, जो कि कहानी की नायिका होती है और हल्कू की पत्नी होती है। कौन? मुन्नी। एक पात्र होता है इसके अंदर जबरा, जो कि एक कुत्ता का नाम है, और ये जो है जबरा, ये हल्कू का मित्र होता है। ये एक दोस्त के रूप में जो है हल्कू के साथ रहता है हरदम। जैसे कहीं खेत पे जाए तो भी हल्कू के साथ रहता है, घर पर रहे तो भी हल्कू के साथ रहता है। कौन? इसका ये एक दोस्त जो है जबरा कुत्ता, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी हैं प्रेमचंद की, तो वो है सेवा सदन, एक है निर्मला, रंगभूमि, कर्मभूमि, वो और, और है इनकी गबन, गोदान, करबला, संग्राम, प्रेम की वेदी, मानसरोवर, नमक का दरोगा, पूस की रात, बड़े भाई साहब का मंत्र। जिसमें से पूस की रात कहानी है, इसके बारे में हम अभी चर्चा करेंगे। इनकी प्रमुख कहानियां और कौन-कौन सी हैं? पंच परमेश्वर, जो कि 1916 में प्रकाशित, बूढ़ी काकी महत्वपूर्ण है ये भी, आत्माराम, सवा सेर गेहूं, माता का हृदय, सुजान भगत, कजा की परीक्षा, आप बीती, गृहदाह, बड़े भाई साहब, ठाकुर का कुआं, लॉटरी, शतरंज के खिलाड़ी, पूस की रात आपने पहले पढ़ ली है, ईदगाह और कफन, ये आदि जो है इनकी कहानियां हैं। किसकी? MunshiPremchand की। 300 के लगभग इनकी कहानियां हैं जो कि मानसरोवर के 8 खंडों में संकलित है। एक बार साथियों यहीं से प्रश्न आ गया था कि जो MunshiPremchand है इनकी कहानियां किसमें संकलित है, तो मानसरोवर के नाम से 8 खंडों में संकलित है। कितने खंडों में? 8 खंडों में संकलित है। ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण विशेषताएं हैं। प्रेमचंद की प्रथम कहानी कौन सी है? तो वो है 1916 में प्रकाशित पंच परमेश्वर। और अंतिम कहानी कौन सी है? तो कफन है, जो कब है? 1936 में प्रकाशित हुई थी। तो ये इनकी प्रथम कहानी है, कौन सी? पंच परमेश्वर। और अंतिम कहानी कौन सी है? तो कफन मानी जाती है। ठीक है, उर्दू में लिखा गया उनका कहानी संग्रह सोजे वतन 1907 में प्रकाशित हुआ था। इनका जो कहानी संग्रह है सोजे वतन 1907 में प्रकाशित हुआ था। ये किसमें लिखा गया था? उर्दू में लिखा गया था। महाजनी सभ्यता उनका अंतिम निबंध है। किनका? प्रेमचंद का अंतिम निबंध कौन सा माना जाता है? तो महाजनी सभ्यता। साहित्य का उद्देश्य अंतिम व्याख्यान। कफन अंतिम कहानी है इनकी। गोदान अंतिम पूर्ण उपन्यास तथा मंगलसूत्र अंतिम अपूर्ण उपन्यास माना जाता है। किसका? प्रेमचंद का जो है गोदान इनका पूर्ण उपन्यास माना जाता है अंतिम, और मंगलसूत्र जो है इनका अंतिम अपूर्ण उपन्यास माना जाता है। 1906 ईस्वी से 1936 के बीच लिखा गया प्रेमचंद का साहित्य इन 30 वर्षों का सामाजिक सांस्कृतिक दस्तावेज है। इसमें उस दौर के समाज सुधार आंदोलनों, स्वाधीनता संग्राम तथा प्रगतिवादी आंदोलनों के सामाजिक प्रभावों का स्पष्ट चित्रण है। उनमें दहेज, अनमेल विवाह, पराधीनता लगान, छुआछूत, जाति भेद, विधवा विवाह, आधुनिकता, स्त्री पुरुष समानता आदि उस दौर की सभी प्रमुख समस्याओं का चित्रण मिलता है। किसमें? आदर्शोन्मुख यथार्थवाद उनके साहित्य की मुख्य विशेषता है। साथ ही बिल्कुल याद रखना है कि आदर्शोन्मुख यानी आदर्श और उन्मुख यथार्थवाद उनके साहित्य की मुख्य विशेषता मानी जाती है। एग्जाम में ये प्रश्न भी बिल्कुल जरूर पूछा जाता है। हिंदी कहानी तथा उपन्यास के क्षेत्र में 1918 से 1936 तक के कालखंड को प्रेमचंद का युग माना जाता है। ठीक है साथियों, इसी के बीच आपके सामने हमारे TELEGRAM CHANNEL है, YouTube CHANNEL है और इंस्टाग्राम पेज को फॉलो करें। एक आपको हमारी वेबसाइट भी मिलेगी जिसपे आपको हर एक प्रकार की किसी प्रकार की कहानी चाहिए, जैसे आपके भी पूस की रात कहानी है, ये भी हमारी वेबसाइट है। आप सर्च करना गूगल पर जाके PRABODH CLASSES के नाम से, P R A B O D H, PRABODH CLASSES।
डॉट इन लगा के। अगर आप ऐसे सर्च करोगे वेबसाइट पे तो आपको हमारी वेबसाइट खुल जाएगी। जैसे ही हमारा वेबसाइट वेबसाइट पेज खुलेगा तो आपको इसमें साइंस से रिलेटेड आपको जैसे साइंस के टॉपिक ग्रेड फर्स्ट में जितने भी टॉपिक हैं वो सारे, या फिर आपको किसी प्रकार की कहानी, साइकोलॉजी के पूरी जो है सारा कंटेंट आपको जो है आप किसी प्रकार का ये कहानी वगैरह वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो, पूरी पूस की रात कहानी। वहाँ से आपका पढ़ने का तरीका यही, जरूरी नहीं कि हम दो सौ तीन सौ रुपये लगा के किताब खरीदें। इस कहानी को आप दो पेज तीन पेज में निकलवा के वहाँ से कॉपी करें, आराम से कॉपी करके आप उसको जो है किसी भी ई मित्र वाले से जो है आप प्रिंट निकलवा के आराम से वापस दोबारा पढ़ सकते हो। आपका पाँच छः सात रुपये में काम हो जाएगा, इससे ज़्यादा पैसे नहीं लगेंगे, ठीक है। तो आप हमारे TELEGRAM CHANNEL को सबसे पहले जाके ज्वाइन करें, उसके बाद YouTube CHANNEL को सब्सक्राइब करें जिन्होंने अभी नहीं किया है, इंस्टाग्राम पेज को भी फॉलो कर लें, ठीक है। अब इसके बाद हम बात करते हैं अपनी मूल कहानी है पूस की रात। यहाँ से हम शुरुआत करते हैं पूस की रात कहानी। सबसे पहले हम बात करते हैं हल्कू, जो कि कहानी का मूल पात्र है और एक कहानी का नायक है। और, और क्या है ये, इनकी पत्नी मुन्नी। कौन है? हल्कू की पत्नी कौन थी? मुन्नी, ठीक है। हल्कू ने आकर स्त्री से कहा, अब यहाँ पे अभी तो मैंने बता दिया आपको कि स्त्री कौन है, तो वो मुन्नी है, लेकिन अभी तक आपको फिलहाल इस कहानी को जब तक पूरा नहीं पढ़ोगे आपको कहानी अच्छे से समझ में नहीं आएगी। एक बार अगर आप इसको ढंग से पढ़ लोगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। हल्कू ने आकर स्त्री से कहा, सहना आया है, लाओ जो रुपए रखे हैं उसे दे दूं। किसने कहा था? हल्कू ने। सहना है जो कि एक कहानी में पात्र है। सहना आया है, लाओ जो रुपए रखे हैं उसे दे दूं। किसी तरह गला तो छूटे, किसी तरह गला तो छूटे, यानी किसी तरह मेरा पीछा तो छूटे, क्योंकि रोज जो सहना है ये पैसे लेने आ जाता है। मुन्नी झाड़ू लगा रही थी। ये मुन्नी कौन है? हल्कू की पत्नी। कौन है? हल्कू की पत्नी, ठीक है। मुन्नी झाड़ू लगा रही थी, पीछे फिरकर बोली, तीन ही तो रुपए हैं, दे दो तो कंबल कहाँ से आवेगा। मुन्नी बोल रही कि अपने पास यानी मेरे पास वहां पे तीन ही तो रुपए हैं, तीन रुपए हैं, अगर ये भी अगर आप इस सहना को दे दोगे तो कंबल कहाँ से आएगा? कंबल यहाँ पे, ठीक है, कंबल कहाँ से आएगा। माघ पूस की रात हार में कैसे कटेगी? माघ पूस की रात आपको पता है सर्दियों की रात होती है, तो ये हार में कैसे कटेगी? उससे कह दो फसल पर दे देंगे, अभी नहीं। जब उनकी जो फसल है वो पक जाएगी तो उसको बाद में उसको बेच के दे देंगे, अभी हमारे पास पैसे नहीं है। ये बात कौन कह रही है? मुन्नी। किससे कह रही है? हल्कू से, कि अभी ये पैसे जो है आप, अभी जो है आप उनको बोल, जो है सहना है उसको बोल दो कि अभी हमारे पास पैसे नहीं है, फसल पर दे देंगे हम, ठीक है।
हल्कू एक क्षण अनिश्चित दशा में खड़ा रहा। अनिश्चित दशा यानी बिल्कुल एकदम से आ, किसी ऐसे मुंह इधर मुंह करके खड़ा रहा कि अब क्या करूं। पूस सिर पर आ गया। पूस यानी जो आपके सर्दी है वो सिर पर आ गई। कंबल के बिना हार में रात को वह किसी तरह नहीं जा सकता। ठीक है, बिना कंबल के रात काटना आपको पता मुश्किल है सर्दी के दिनों में, मगर सहना मानेगा नहीं, गुड़कियां जमावेगा, गालियां देगा। लेकिन ये सोच रहा कि अगर सहना को भी पैसे नहीं दिए मैंने तो ये भी नहीं मानेगा, यहाँ से जाएगा भी नहीं और मुझे गालियां भी देगा। ऐसा कौन कह रहा है? हल्कू। बला से जाड़ों से मरेंगे। जाड़ों यानी यहाँ पे सर्दी, क्या है? सर्दी। बला जाड़ों से मरेंगे, बला तो सिर से टल जाएगी। बला यानी मुसीबत, यहाँ पे क्या है? मुसीबत। ठीक है, बला तो सिर से टल जाएगी। ये जो हल्कू है वो बोल रहा है कि भले मैं सर्दी से मर लूंगा, लेकिन ये मुसीबत जो है मेरे सिर से टल तो जाएगी। कौन सी? बार बार सहना पैसे जो मांगने आता है। यहाँ सोचता हुआ वह अपनी भारी भरकम डील लिए हुए, जो उसके नाम को झूठ सिद्ध करता था, स्त्री के समीप आ गया। कौन? हल्कू। और खुशामद करके बोला, ला दे दे, गला तो छूटे, कंबल के लिए कोई और दूसरा उपाय सोचूंगा। ऐसे कौन कह रहा है? हल्कू कह रहा है कि जो रखे हैं ती, वो तीन रुपए वो दे दे कैसे भी करके, कम से कम मेरा इससे पीछा तो छूट जाए, मैं कंबल के लिए कोई और उपाय सोचूंगा या फिर कुछ और जो है कई तरीके से पैसे कमा के लाऊंगा। मुन्नी उसके पास से दूर हट गई और आंखें ततेरती हुई बोली, कर चुके दूसरा उपाय, जरा सुनूं तो कौन सा उपाय करोगे। तो मुन्नी है जो उनके जो हल्कू है उसके पास से थोड़ा दूर जाके और आंखें ऐसे चढ़ाती हुई बोलती हैं कि कर चुके अब तो कोई दूसरा उपाय, जरा मैं भी तो देखूं कि आप दूसरा उपाय कौन से करोगे पैसा कमाने के लिए। कोई खैरात दे देगा कंबल, न जाने कितना बाकी है। वो जो मुन्नी है वो बोल रही है कि कोई कोई खैरात दे देगा कंबल, यानी कोई ऐसे दे देगा कंबल, न जाने कितने पैसे जो हैं बाकी हैं। किसके? हल्कों ने जो है कितने पैसे जो है उनके माथे कर रखे हैं। ठीक है, जो किसी तरह चुका चुकने ही नहीं आती। मैं कहती हूँ तुम क्यों नहीं खेती छोड़ देते, मर मर काम करो, उपज हो तो बाकी दो दो, चलो छुट्टी हुई, बाकी चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है। कौन बोल रहा है? ऐसे मुन्नी बोल रही हैं कि बाकी पैसे चुकाने के लिए तो हमारा जन्म हुआ है, आप किसी प्रकार से है जो है ये खेती छोड़ दो। इसके बाद आगे हल्कू उदास होकर बोला, तो क्या गाली खाऊं? मुन्नी को बोल रहा कौन? हल्कू। ये बिल्कुल जो फैक्ट है आपको ऐसे एग्जाम में देखने को मिलेगा। तो क्या गाली खाऊं, हल्कू ने किससे कहा था, या फिर ये कथन किससे किस आ, किसने किससे कहा था? तो हल्कू ने जो है यहाँ पे मुन्नी से कहा था। क्या कहा था? तो क्या मैं गाली खाऊं सहना से बार बार पैसों के लिए? मुन्नी ने तड़प कर कहा, गाली क्यों देगा, क्या उसका राज है? यहाँ पे उसका राज है क्या जो हमें गाली देगा?
मगर यह कहने के साथ ही उसकी तनी हुई भौहें ढीली पड़ गई। हल्कू के उस वाक्य में जो कठोर सत्य था वह मानो एक भीषण जंतु की भांति उसे घूर रहा था। उसने जाकर आले पर से रखे रुपए निकाले और लाकर हल्कू के हाथ पर रख दिए। फिर बोली, तुम छोड़ दो अब की अब से खेती, मजूरी में सुख से एक रोटी तो खाने को मिलेगी, किसी किन, किंदोस तो न रहेगी। अच्छी खेती है, मजूरी करके लाओ, वह भी उसी जोक दो पर धांस, उस पर दांस। ये जो मुन्नी है ये कह रही है कि आप कम से कम खेती छोड़ दो, कहीं और जगह मजदूरी कर लो, कम से कम रोज मजदूरी करके जो पैसे लाओगे उससे कम से कम मैं एक रोटी तो आराम से खा पाऊंगी, क्योंकि आप रोज रोज जो खेती करते हो उसमें जो उनका फसल होती है उसमें से उनको पैसे भी नहीं आता, पूरी फसल जो है उनकी गाय वगैरह जो नील नील गाय वगैरह होती है वो खा जाती है, तो उस खेती से उनको कोई बेनिफिट नहीं मिल रहा था। ठीक है, तो इस प्रकार मुन्नी कहती है कि आप जो है खेती करना छोड़ दो और कहीं और जगह मजदूरी करने लग जाओ। हल्कू ने रुपए लिए और इस तरह बाहर चला मानो अपना हृदय निकाल कर देने जा रहा हो। कौन? हल्कू जो है पैसे लिया वहां से और बाहर बाहर जाके किसको, सेना को देने के लिए बाहर गया था। तो हल्कू को ऐसे लग रहा था जैसे कि मानो मेरे पास तीन रुपए हैं वो भी मैं इसको दे दूंगा, ऐसा लग रहा था जैसे मानो हृदय निकाल कर जो उसका दिल है वो निकाल कर देने जा रहा हो। उसने मजूरी से एक एक पैसा काट कपट कर तीन रुपए कंबल के लिए जमा किए थे, वह आज निकले जा रहे थे। एक एक पग के साथ उसका मस्तक अपनी दीनता से दीनता के भार से दब जा रहा था, क्योंकि उसने जो मजदूरी करके एक एक पैसा इकट्ठा किया था वो आज उसके तीन रुपए उसके वहां से निकल गए थे। ठीक है, इसके बाद आगे की कहानी में हम बात करते हैं पूस की अंधेरी रात, यानी जो आपके पूस की अंधेरी रात है, आकाश पर तारे भी ठिठुरते हुए मालूम होते थे। हल्कू अपने खेत के किनारे ऊख के पत्ते, ऊख नहीं यहाँ पे ईख है, ठीक है, हल्कू अपने खेत के किनारे ईख के पत्तों की एक छतरी के नीचे बांस के खटोले पर, खटोले यानी यहाँ के जो है वो मचिया, क्या बोलते हैं उसको, मचिया, मचिया, ठीक है, खटोले पर अपनी पुरानी गाड, गाडे गाडे की चादर ओढ़े पड़ा कांप रहा था। कौन? हल्कू। हल्कू जो है पूस के यानी जो ठंड की रात थी, आकाश में तारे भी टिमटिमा रहे थे ठिठुरते हुए। बिल्कुल हल्कू अपने खेत पर गया और ईख यानी ईख के जो पत्ते थे उसकी छतरी बनाकर छतरी बनाकर वहां पे जो बांस की जो थी वहां पे उसकी एक खटोली बनी हुई थी, यानी जो मचिया थी वो बनी हुई थी, उसके ऊपर चादर बिछाकर और वहां पे ठंड में कांपता हुआ सो गया था। ठीक है, खाट के नीचे उसका संगी कुत्ता जबरा, मैंने कहा था ना एक पात्र जबरा जो कौन है, हल्कू का सगी यानी मित्र है, पेट में मुंह डाले सर्दी से कू कू कर रहा था।
दो में से एक को भी नींद नहीं आती थी। यानी यहाँ पे जो है हल्कू है, हल्कू जो है खटिए खटिए पर सो रहा था, यानी कि जो मचिया था वहां पे सो रहा था, और जो कुत्ता था जबरा, जो कि हल्कू का मित्र, एक तरफ से वो उसको मित्र मानता था, वो जो उसकी खटिया थी मचिया थी उसके नीचे बैठा बैठा ऐसे पैरों तले मुंह दबा के, और वो भी कू कू कर रहा था क्योंकि उसको भी सर्दी लग रही थी। किसको? हल्कू, जो कुत्ता था जबरा, उसको भी। ठीक है, हल्कू ने घुटनियों को गर्दन में चिपक चिपकाते हुए, क्यों जबरा जाड़ा लगता है, जाड़ा यानी यहाँ पे सर्दी। तो हल्कू पूछ रहा है जबरा से, यानी कुत्ता से पूछ रहा है कि क्यों कुत्ता तुझे भी सर्दी लग रही है, कहता तो था घर में पुआल पर लेट रहा है, तो यहाँ क्या लेने आए थे, अब खाओ ठंड में क्या करूं। तो यहाँ पे जो हल्कू है वो कहता है अपने कुत्ते को, वो जबरू को कहता है, जबरा को, कि मैंने कहा था आप घर पे रहो, कि वहां पे आराम से जो आपके चारे की वो पुआल होते हैं उस पर वहीं लेटे रहो, ताकि वहाँ पे गर्म जो है थोड़ी आपको गर्माश रहेगी, लेकिन यहाँ आए थे भागे भागे मेरे साथ, अब खाओ ठंड यहाँ पे मैं क्या करूँ। ऐसा कौन कहता है? हल्कू कहता है। जानते थे मैं यहाँ हलवा पूरी खाने आया हूँ, दौड़े दौड़े आगे मेरे चले चले आए हो। तो कौन कह रहा है? हल्कू कह रहा है किसको? कुत्ते को, कि जैसे मैं यहाँ पे हलवा पूड़ी खाने आया हूँ तो फटाफट से दौड़े दौड़े मेरे आगे आगे चल आए। कहाँ पे? खेत पे। किसके साथ? हल्कू के साथ। ठीक है, अब रो नानी के नाम को कौन कह रहा है? हल्कू। यहाँ पे कौन कह रहा है इसे ये बात कि अब रो नानी के नाम को, यहाँ पे ये बात कौन कहता है? हल्कू कहता है। किसको? कुत्ते को। जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई, दुम यानी यहाँ पे पूछ, क्या है? पूछ। जबरा ने पड़े पड़े दुम हिलाई और अपनी कू कू को दीर्घ बनाता हुआ एक बार जम्हाई लेकर चुप हो गया। उसकी स्वान बुद्धि ने शायद ताड़ लिया, स्वामी को मेरी कू कू से नींद नहीं आ रही है। ऐसा कौन सोचता है? कुत्ता। वो जबरा है, वो सोचता है कि शायद स्वामी को इसीलिए नींद नहीं आ रही कि मैं, क्योंकि मैं कू कू यानी कि मैं आवाज कर रहा हूँ, इसलिए स्वामी को जो है नींद नहीं आ रही है। ऐसा कौन कहता है? जबरा कुत्ता सोचता है। ठीक है साथियों, अगर आपको कहानी अच्छी लग रही है और समझ में आ रही है तो आप कमेंट बॉक्स में एक बार मुझे लाइक वाला जो है आपके पास इमोजी, ठीक है, वो मुझे ज़रूर शेयर करें कि आपको कहानी अच्छी लगी है या फिर समझ में आ रही है, तो आप बिल्कुल मुझे एक बार कमेंट करके बताएं कि आप मैडम हमें कहानी बिल्कुल अच्छी तरीके से समझ में आ गई है। ठीक है, इसके बाद आगे मैं बात करती हूँ। हल्कू ने हाथ निकालकर जबरा की ठंडी पीठ सहलाते हुए कहा, कल से मत आना मेरे साथ, नहीं तो ठंडे हो जाओगे। किसने कहा था? हल्कू ने।
जबरा की पीठ को सहलाते हुए कहा था कि कल से मेरे साथ मत आना, नहीं तो और ज़्यादा ठंड है और ज़्यादा ठंडे हो जाओगे। यहाँ रांड पछुआ न जाने कहाँ से बर्फ लिए आ रही है। ये जो आपका शब्द है, ये आपके जो बिल्कुल मारवाड़ी शब्द है, ऐसा ही यूज किया गया है इसके अंदर, ठीक है। ये पछुआ न यानी पछुआ यानी आपके यहाँ पे हवा, ठीक है। ये हवा जो है जाने कहाँ से बर्फ लिए आ रही है। उर्दू फिर एक चिलम भरूं, किसी तरह रात तो कटे, आठ चिलम तो पी चुका, यह खेती का मजा है। कौन ऐसा कौन कहता है? हल्कू कहता है कि मैं किसी तरह रात काटने के लिए उसने आठ चिलम तो पी ली थी। ये एग्जाम में पूछा गया कि हल्कू ने कितनी चिलम पी थी, तो आठ चिलम पी ली थी। कितनी? आठ चिलम पी ली थी। कितने? किसने? हल्कू ने, ठीक है। और पूरी रात काटने के लिए वो जो है चिलम यानी यहाँ पे सिगरेट, चिलम सिगरेट ही अपने तो जैसे मान चिलम, हालांकि उनकी चिलम अलग होती है, तो वो पी पी के वो पूरी रात काट रहे थे। और एक एक भगवान ऐसे पड़े हैं जिसके पास जाड़ा जाए तो गर्मी से घबरा कर भागे, इतनी ठंड थी, ठीक है। मोटे मोटे गद्दे, लिहाफ, कंबल, मजाल है जाड़े का गुजर हो जाए। तकदीर भी की खूबी है, मजूरी हम करें, मजा दूसरे लूटे। हल्कू उठा, गड्ढे में से जरा सी आग निकालकर चिलम भरी। जबरा भी उठ बैठा। हल्कू ने चिलम पीते हुए कहा, पिएगा चिलम, जाड़ा तो क्या जाता है। किसने कहा था? हल्कू ने कि तू, तू भी चिलम पिएगा क्या, सर्दी तो क्या ही जाएगी, जरा मन बदल जाता है। जबरा ने उसके मुंह की ओर प्रेम से छलकती हुई आंखों को देखा। किसने? कुत्ते ने। किसके? हल्कू की आंखों को, ठीक है। हल्कू आज और जाड़ा खा ले, कल से मैं यहाँ पुआल बिछा दूंगा। हल्कू कहता है कि आज और जाड़ा खा ले। किसको? जबरा है, इसको कहता है। कौन? हल्कू, कि आज और जो जाड़ा है सर्दी खा ले, कल से मैं यहाँ पे पुआल बिछा दूंगा, उसी में घुसकर बैठना, तब जाड़ा न लगेगा। जबरा ने अपने पंजे उसकी घुटनियों पर रख दिए और उसके मुंह के पास अपना मुंह ले गया। को जबरा कौन? यहाँ पे वही कुत्ता जो हल्कू है उसके मुंह के पास ले गया था और उसके जो हल्कू को उसकी गर्म सांस लगी। चिलम पीकर हल्कू फिर लेटा और निश्चय करके लेटा कि चाहे कुछ भी हो जाए अब की सो जाऊंगा। एक पर एक ही क्षण में उसके हृदय में कंपन होने लगा। इसी कर इस कभी इस करवट लेटता, कभी उस करवट पर। जाड़ा किसी पिशाच की भांति उसकी छाती को दबाए हुए था। सर्दी की रात इतनी थी कि हल्कू कभी इस कर, इस करवट लेटता, कभी इस करवट लेटता, लेकिन उसको जो है सर्दी के मारे नींद नहीं आ रही थी, ठीक है। जब किसी तरह न रह गया तो उसने जबरा को धीरे धीरे से उठाया और उसका सिर से थपथपाकर उसे अपनी गोद में सुला लिया। किसको? कुत्ते को। हल्कू ने उसकी गोद में सुला लिया था।
आगे हम बात करते हैं, कुत्ते की देह से जाने कैसी दुर्गंध आ रही थी। देह से यानी कुत्ते की जो है उसमें से कैसी अजीब सी उसको दुर्गंध आ रही थी, पर वह उसने अपनी गोद से चिप चिपकाए हुए ऐसे सुख का अनुभव कर रहा था जो इधर महीनों में उसे न मिला। जबरा शायद यह समझ रहा था कि स्वर्ग यही है और हल्कू की पवित्र आत्मा में तो उस कुत्ते की प्रति घृणा की गंध तक न थी, क्योंकि जो कुत्ता है उसमें उसके अंदर से उसको हल्कू को जो है स्मेल आ रही थी। तो हल्कू ने सोचा कि इसमें स्मेल तो आ रही है लेकिन कोई बात नहीं, लेकिन मुझे इसके जो ये मेरे जो पास हो रहा है इससे मुझे बहुत सुकून मिल रहा है। ऐसे माना जैसे आत्मा ने उसे कुत्ते के प्रति घृणा की गंध तक न थी, किसमें, हल्कू हल्कू ने, ठीक है, ऐसा सोचा था। अपने किसी अभिन्न मित्र या भाई को भी वह इतनी ही तत्परता से गला लगा गले लगाता। वह अपनी दीनता से आहत न था जिसने आज उसे इस दिशा को दशा को पहुंचाया दिया, ठीक है। नहीं, इस अनोखी मैत्री ने जैसे उसकी आत्मा के सब द्वार खोल दिए थे और उनका एक एक अणु प्रकाश से चमक रहा था। सहसा जबरा ने किसी जानवर की आहट पाई। यहाँ पे होता क्या है, दोनों सोते हैं मनी मन जो है हल्कू और जबरा एक दूसरे के प्रति सोचते हैं, लेकिन इतनी ही देर में जबरा ने जो है किसी जानवर की आहट पाई थी। इस विशेष आत्मीयता में उसने उसमें एक नई स्फूर्ति पैदा कर दी थी जो हवा के ठंडे झोंकों को तुच्छ समझती थी। वह झपट कर उठा, कौन, जबरा, और छपरी से बाहर आकर भूकने लगा। हल्कू ने उसे कई बार चुम चुमा चुमकार कर बुलाया, पर वह उसके पास न आया। हार में चारों तरफ दौड़ दौड़ कर भूकता रहा। एक क्षण के लिए आ भी जाता तो तुरंत ही फिर दौड़ता। यहाँ पे होता क्या है, जो कुत्ता है वो बार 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 उसको क्या किसी जो जानवर की आवाज़ खेत में उसको जानवर की आवाज़ आ रही थी, तो उसने सोचा कि यहाँ पे कोई ना कोई जानवर तो है, तो वो बाहर निकल कर भौंकता है, चारों तरफ घूम के भौंकता है और वापस आके बैठ जाता है। फिर वापस उसको यही लगता है कि यहाँ पे बाहर जानवर है, तो वापस वो फिर वो भौंकता है, ऐसे करके वो भौंकता रहता है। करते हुए उसके हृदय में अरमान की बात ही उछल रहा था। एक घंटा और गुजर गया, ऐसे करते करते एक घंटा गुजर गया। रात ने शीत शीत को हवा से धधकाना शुरू किया। हल्कू उठ बैठा और दोनों घुटनों को छाती से मिलाकर सिर को उसमें छिपा लिया। फिर भी ठंड कम न हुई, ऐसा जान पड़ता था सारा रक्त जम गया है। कि जो हल्कू है उसने सिर को घुटने के बीच में लगाया ऐसे और बैठ गया था, और उसको ऐसा लग रहा था जैसे सारा खून जो है वो जम गया है। धमनियों में रक्त की जगह भी हिम बह रहा है, यानी कि धमनियों में जो है खून की जगह जैसे बर्फ बह रहा हो। उसने झुककर आकाश की ओर देखा, तभी अभी कितनी रात बाकी है। सप्तर्षि सभी आकाश में आधे भी नहीं चढ़े, ऊपर आ जाएंगे तब कहीं भी सवेरा होगा, अभी पहर से ऊपर राहत है, ठीक है।
हल्कू के खेत से कोई एक गोली के टप्पे पर आमों का एक बाग था। पतझड़ शुरू हो गई थी। बाग में पत्तियों को ढेर लगा हुआ था। हल्कू ने सोचा चलकर पत्तियां बटोरूं और उन्हें जलाकर खूब तापूं। रात को कोई मुझे पत्तियां बटोरते देख देख तो समझे कोई भूत है, कौन जाने कोई जानवर ही छिपा बैठा है, मगर अब तो बैठे नहीं रहा जाता है। यहाँ पे हल्कू सोचता है कि जो उसके वहाँ पे है आमों का एक पेड़ था, बाग था, वहाँ पे बहुत सारी पत्तियां, जो पतझड़ का जब जो मौसम था उसमें सारी पत्तियां नीचे जो है वहाँ पर ढेर जमा हुआ था। तो उसने सोचा क्यों ना ये पत्तियां इकट्ठी करके और इनसे तापूं ताकि पूरी रात मेरी आराम से निकल जाए। उसने पास के अरहर के खेत में जाकर कई पौधे उखाड़ लिए। अरहर की जो होते उससे और उनका एक झाड़ू बनाकर हाथ में सुलगता हुआ उपला लिए बगीचे की तरफ चला। जबरा ने उसे आते देखा तो पास आया और दुम हिलाने लगा। फिर उसके बाद होता क्या है, हल्कू ने कहा अब तो नहीं रहा जाता जबरू, चलो बगीचे में पत्तियां बटोर कर तापे, टाटे हो जाएंगे, टाटे यानी ठंडे हो जाएंगे तो फिर आकर सोएंगे, सॉरी गर्म हो जाएंगे, टाटे यानी ताते, ताते यहाँ पे जो है अपन गर्म हो जाएंगे तो फिर आके सोएंगे, तो अभी तो बहुत रात बाकी है। ऐसा कौन कहता है? हल्कू। जबरा ने कू कू करके सहमति प्रकट की और आगे पीछे बगीचे की ओर चला। बगीचे में खूब अंधेरा छाया हुआ था और अंधकार में निर्दयी पवन पत्तियों को कुचलता हुआ चला। वृक्षों से ओस की बूंद टपक टप टपक रही थी। एकाएक एक झोंका मेहंदी के फूलों की खुशबू के लिए आया था। वहां पे एक मेहंदी का कोई पौधा होगा, उसकी भी उसको खुशबू आई थी। हल्कू ने कहा, कैसी अच्छी महक आई जबरू, तुम्हारी नाक में भी तो सुगंध आ रही है, तुम्हें भी सुगंध आ रही है क्या? ऐसा कौन कह रहा है? हल्कू। जबरा को कहीं जमीन पर एक हड्डी पड़ी मिल गई थी, उसे चिचोड़ रहा था। कौन? जबरा कुत्ता। हल्कू ने आग जमीन पर रख कर दी, रख दी और पत्तियां बटोर बटोरने लगा। जरा देर ढेर में पत्तियों का ढेर लगा दिया। थोड़ी सी देर में ही उसने पत्तियों का ढेर लगा दिया। हाथ ठिठुर जाते थे, नंगे पांव गले ज, गल जाते थे और वहां पत्तियों का पहाड़ खड़ा कर दिया, खड़ा खड़ा कर रहा था। इसी अलाव में वह ठंड को जलाकर भस्म कर देगा। कौन? हल्कू। थोड़ी ही देर में अलाव जल उठा। उसकी लो वाले वृक्ष की पत्तियों से छू छू कर भागने लगी। उस स्थिर प्रकाश में बगीचे के विशाल वृक्ष ऐसे मालूम होते थे मानो उसे अथाह अंधकार को अपने सिरों पर संभाले हुए। अंधकार के उस अनंत सागर में यह प्रकाश एक नौका के समान हिलता मचलता हुआ जान पड़ता था। यहाँ पे होता क्या है साथियों, जैसे अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हल्कू जो होता है ये आम के जो पत्ते होते हैं इसको इकट्ठा करने के लिए एक झाड़ू बनाता है। झाड़ू किसका बनाता है? अरहर की, जो अरहर के पौधे होते हैं उसकी झाड़ू बनाता है। वहां से वो जाता है और अरहर के पौधों से वो जो है आम की पत्तियों को इकट्ठी करता है और इकट्ठी करने के बाद वहां पे वो जो है ढेर लगा के और उस ढेर में जो है आग लगा देता है और उसके बाद वो बिल्कुल तापता रहता है। अब ढेर की जो लो है, जैसे ढेर की जो आ, वो आग लो है वो इतनी ऊपर उठ रही थी कि जैसे मान लो ऊपर वहाँ जो और बाकी के पौधे थे उसको छूने वाले हैं, ठीक है।
यहाँ पे ये सिंपल भाषा में ऐसे समझाया गया है, तो आपको बिल्कुल सिंपली जो सिंपल है उस भाषा में समझना है। हल्कू अलाव के सामने बैठा आग ताप रहा था। एक क्षण में उसने दोहर उताकर बगल में दबा ली, दोनों पांव फैला दिए, मानो ठंड को ललकार रहा हो। तेरे जी में जो आए सो कर ठंड की असीम शक्ति पर विजय पाकर वह विजय गौरव को हृदय में छिपा न सकता था। ये कौन कहता है, ये किसका है? तो ये हल्कू का कथन है, ठीक है। उसने जबरा से कहा, किसने? हल्कू ने, क्यों जब्बर, अब ठंड नहीं लग रही? जब्बर ने कू कू करके मानो कहा, अब क्या ठंड लगती ही रहेगी, जब इतनी जो है गर्म ताप कर रहे हैं तो अब क्या ठंड लगती ही रहेगी क्या? पहले से ये उपाय न सूझा, इतनी नहीं इतनी ठंडी क्यों खाते? जब्बर ने पूछ लाई। हाँ, कौन कह रहा है? हल्कू कह रहा है कि पहले से ये उपाय नहीं सूझा, नहीं तो इतनी ठंडी क्यों खाते हम। जब तो जब्बर ने पूछ ला के बोला कि हाँ ऐसा ही कुछ होता, ठीक है। अच्छा आओ इस अलाव में अलाव को कूद कर पार करें, देखिए कौन निकल जाता है, अगर जल गए तो बच्चा तो मैं दाव न करूंगा। तो किसने कहा था? हल्कू कह रहा है कि जो ये आपका आग का जो अलाव है इसमें कूद कूद कर पार करते हैं। बचपन में अपन खेलते थे वैसे ही वो कुछ खेल रहे हैं कि जैसे इस पार से उस पार कूदना है, अगर जल गया तो मेरी कोई गारंटी नहीं है। ऐसा कौन कह रहा है? हल्कू। किसको? कुत्ते को, ठीक है। कुत्ते ने उस अग्नि राशि की ओर का, कातर नेत्रों से देखा। मुन्नी से कल कह देना नहीं तो लड़ाई करेगी। ऐसा कौन कह रहा है? मुन्नी से कल कह देना नहीं तो लड़ाई करेगी। ये कौन कह रहा है? हल्कू, ठीक है। किससे कह रहा है? कुत्ते से, ठीक है। यह कहता हुआ उछला और वह उस अलाव के ऊपर से सांप निकल गया। पैरों में जरा लपट लगी पर वह कोई बात न थी। जबरा आग के गिर्द घूमकर उसके पास खड़ा आ हुआ। हल्कू ने कहा, चलो चलो चलो, इसकी सही नहीं, ऊपर से कूद कर आओ। वह फिर कूदा और अलाव के इस पार आ गया। कौन? जबरा, ठीक है। पत्तियां जल चुकी थी पूरी तरीके से। बगीचे में फिर अंधेरा छा गया था। राख के नीचे कुछ कुछ आग बाकी थी जो हवा का झोंका आ जाने पर जरा जाग उठती थी, पर एक क्षण में फिर आंखें बंद कर लेती थी। हल्कू ने फिर चादर ओढ़ ली और गर्म राख के पास बैठ गया। एक गीत गुनगुनाने लगा। कौन? हल्कू। उसके बदन में गर्मी आ गई थी, पर जो जो शीत बढ़ती जाती थी उसे आलस्य दबाई लेता था। किसको? हल्कू को। आलस बहुत ज्यादा आते थे। जैसे सर्दी बढ़ती वापस से फिर उसको आलस आ गए थे। जबरा जोर जोर से जोर से भूख कर खेतों की ओर भागा, खेत की ओर भागा, ठीक है। कौन? जबरा कुत्ता। हल्कू को ऐसा मालूम हुआ कि जानवरों का एक झुंड खेत में आया है, शायद नील गायों का झुंड था। किसका झुंड था? नील गायों का। जहां जहां मैं इसे हाईलाइट कर रही हूँ साथ ही इन इन जो फैक्ट है इनको तो बिल्कुल याद रखना आपको, ठीक है।
ये कथन किसका था? उनके कूदने दौड़ने की आवाजें साफ कान में आ रही थी। फिर ऐसा मालूम हुआ कि खेत में जो है चर रही हैं कौन? नीलगाय। उनके बचाने की चबाने की आवाज चर चर सुनाई देने लगी। किसको? हल्कू को। यहाँ पे हुआ क्या था, जो हल्कू का खेत था वहां पे नील गायों का जो झुंड आ गया था। अब वहां पे जैसे नील गाय उसको जो खेत में फसल थी उसको खाने की उसको आवाज आ रही थी। किसको? हल्कू को। तो चबाने की चर चर की आवाज आ रही थी, तो हल्कू को लगा कि जरूर गायों का झुंड आ गया है। किसमें? खेत में। उसने दिल में कहा, नहीं जबरा के होते हुए कोई जानवर खेत में आ ही नहीं सकता। किसने सोचा था ऐसे? हल्कू ने, कि जबरा मेरे मेरे कुत्ता, इसके होते हुए खेत में कोई जानवर आ ही नहीं सकता। नोच डाले, मुझे तो भ्रम हो रहा है, कहाँ अब तो कुछ नहीं सुनाई देता, मुझे भी कैसा धोखा हुआ। उसने जोर से आवाज लगाई, जबरा जबरा। किसने आवाज लगाई थी? हल्कू ने। कि उसको लगता है कि ए, मेरे कुत्ते के होते हुए, मेरे ज, इस जबरे के होते हुए यहाँ खेत में कोई जानवर आ ही नहीं सकता। जबरा भूखता रहा, उसके पास ना आया। जो जबरा है वहां पे खेत के अंदर वहां भूखता रहा, भौंकता रहा था वो, लेकिन वो हल्कू के पास नहीं आता क्योंकि हल्कू उसका आवाज रेगुलर लगाए जा रहा था। फिर खेत के चरे जाने की आहट मिली। अब वह अपने को धोखा न दे सका। उसे अपने अपनी जगह से हिलना जहर लग रहा था। कैसा दंदाया हुआ था। इस जाड़े पाले में खेत में जाना, जानवरों के पीछे दौड़ना ऐसा जान पड़ा। वह अपनी जगह से हिला न। उसने जोर से आवाज लगाई, लिहो लिहो लिहो। किसने आवाज लगाई थी? हल्कू ने, लिहो लिहो लिहो। ठीक है, क्योंकि उसको जाने की जो है हिम्मत नहीं थी। किसकी? हल्कू की। आगे हम बात करते हैं, जबरा फिर भूख उठा। जानवर खेत में चर रहे थे, फसल तैयार है, कैसी अच्छी खेती थी, पर ये दुष्ट जानवर उसका सर्वनाश करके डालते हैं। किसका? फसल का। हल्कू पक्का इरादा करके उठा और दो तीन कदम चला, पर एकाएक हवा का ऐसा ठंडा चुभने वाला बिच्छू से डंक का झोंका आया। वह फिर बुझते हुए अलाव के पास बैठा और राख को कुदेर कर अपने ठंड को ठंड ठंडी देह को गरमाने लगा। यहाँ पे होता क्या है कि हल्कू जो होता है, फिर वो जैसे तैसे करके उसको आवाज आती है तो वो उठ के जाने की सोचता है कि जरूर जो है खेत में नील गाय आ गई है, वो जाने की सोचता है। और जैसे ही वो खड़ा होकर दो तीन कदम चलता है तो ऐसे में उसके जो है सामने हवा का झोंका आता है और वो झोंका इतना ठंडा आता है, ऐसा लगता है जैसे मानो बिच्छू का डंक लगा हो, या फिर उसके जो बिल्कुल ऐसे एकदम से ठंड का ऐसा महसूस होता है। तो वो वो क्या करता है, वापस आके वो खेत में नहीं जाता है, वापस आके अपने जो है वो आग है उसके पास, उसको कुदेर कर वापस उसी के पास बैठ जाता है। जबरा अपना गला फाड़ डालता था। जबरा बार बार कू कू कर रहा वहां पे जाके, वो बार बार चिल्ला रहा है। नील गाय खेत का सफाया किए डालती थी। नील गाय जो है खेत का बिल्कुल साफ कर दिया था, खा गई थी। और हल्कू गर्म राख के पास शांत बैठा हुआ था। अकर्मण्यता ने रस्सियों की भांति उसे चारों तरफ से जकड़ रखा था। किसने? हल्कू को।
उसी राग के पास गर्म जमीन पर वह चादर ओढ़कर सो गया था। कौन? हल्कू सो गया था। सवेरे जब उसकी नींद खुली तब चारों तरफ धूप फैल गई थी और मुन्नी कह रही थी, क्या आज सोते ही रहोगे? ऐसा इतने में साथ होता क्या है कि फिर वो क्या है कि वो जा, जाता नहीं है हल्कू। फिर वो वहीं जो आग है उसके पास पास से एक चादर होता है उसके पास छोटा सा उसको बिछा के वहीं सो जाता है। फिर वो उठता है सुबह तो उसके चारों तरफ धूप ही धूप मिलती है और जो मुन्नी है उसकी पत्नी वो खेत पे आ जाती है और फिर वो आके वहां पे उसको उठाती है कि आज क्या सोते ही रहोगे तुम, यहाँ आकर गर्म गए, इधर सारा खेत चौपट हो गया। ऐसा कौन कहता है? मुन्नी कहती है। हल्कू ने उठकर कहा, क्या तू खेत से होकर आ रही है? मुन्नी बोली, हाँ, सारे खेत का सत्यानाश हो गया, भला ऐसा भी कोई सोता है? तुम्हारे यहाँ मंडैया मंडैया डालने से क्या हुआ? हल्कू ने बहाना किया, मैं मरते मरते बचा, तुझे अपने खेत की पड़ी है, पेट में ऐसा दर्द हुआ कि मैं ही जानता हूँ। अब हल्कू को पता था कि जो नील गाय हैं वो सब खेत को साफ कर चुकी, खा चुकी है पूरी जो फसल है उसको, लेकिन अब उसको मुन्नी का भी डर लगता है, अपनी पत्नी का डर जो है सबको ही लगता है, तो उसको मुन्नी का डर लगता है। तो वो कहता है कि उसने बहाना बना लिया था कि तुम्हें क्या पता है मैं तो मरते मरते बच्चा हूँ, क्योंकि मेरे पेट में ऐसा दर्द हुआ था कि मैं ही जानता हूँ कि मैं पूरी रात भर कैसे यहाँ पे निकाला हूँ। ठीक है, दोनों फिर खेत के डांड पर आए, देखा सारा खेत रौंदा पड़ा हुआ था और जबरा मंडैया के नीचे चित लेटा है, मानो प्राणी न हो। दोनों खेत की दशा देख रहे थे। मुन्नी के मुख पर उदासी छाई, पर हल्कू प्रसन्न था। हल्कू तो प्रसन्न होना था क्योंकि हल्कू को तो चाहता ही यही था कि मैं तो खेती करूँ भी नहीं और आराम से मस्त सोता रहूं। ठीक है, मुन्नी चिंतित होकर कहा, मुन्नी ने चिंतित होकर कहा, किसने? मुन्नी ने दुखी होकर कहा, अब मजदूरी करके मालगुजारी भरनी पड़ेगी क्योंकि खेत में तो कुछ रहा नहीं। हल्कू ने प्रसन्न मुख से कहा, रात को ठंड में यहाँ सोना तो न पड़ेगा। अच्छा हुआ, कम से कम जो नील गए हैं पूरे खेत को साफ कर गई हैं, रात में मुझे कम से कम अब यहाँ पे सोना तो नहीं पड़ेगा। इसलिए जो हल्कू है बहुत प्रसन्न था और मुन्नी जो है दुखी थी। साथियों, ये जो कहानी आपकी यहीं समाप्त होती है। अगर आपको कहानी अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले। और साथियों, इसके जो प्रश्न हैं पचास प्रश्न मैंने महत्वपूर्ण है जो सारे, वो सारे प्रश्न मैंने पचास प्रश्न आपको हमारे YouTube चैनल आपको दस हज़ार जो प्रश्नों की प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपको उस प्लेलिस्ट में आपको पूस की रात कहानी के पचास प्रश्न मिल जाएंगे। इसी के साथ जिन्होंने अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें। कहानी यही है पूस की रात, इसमें ज़्यादा कुछ विशेष है नहीं, बस आपको इतना सा ध्यान रखना है कि कौन सा कथन कहाँ पे किसने कहा था। ठीक है, और पात्र किस कौन कौन है इसमें, तो एक तो सेना है, हल्कू है, मुन्नी है और एक आपके जबरा है। ये इनके जो है मुख्य पात्र है कहानी में। ठीक है, तो ये कहानी यही होती है समाप्त। तो आज के लिए यही, धन्यवाद।